जी, अस्सलाम वालेकुम। जी तो फ्रेंड्स, आज आपको बनाना सिखाया जा रहा है मटर के पुलाव, ठीक है? अच्छा जी, हम कोई पुलाव मैं चाहे मटर के बनाऊँ, चाहे चिकन के, दो मेथड से बनाती हूँ, एक तो यखनी बना के, एक विदाउट यखनी के। और ये बहुत जल्दी बनता है और बिल्कुल ऐसे ही लगेगा जैसे कि आपने चिकन वगैरह का पुलाव खाते होंगे, यखनी वाली खुशबू आएगी इसमें। तो वो टिप्स हैं, वो क्या हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। देखें, इसके लिए मैंने क्या करा है, वन टेबल स्पून आपको नज़र आ रहा होगा सौंफ है, वन टेबल स्पून साबुत धनिया है, वन टीस्पून ज़ीरा है, लहसुन अदरक वन वन टेबल स्पून है और हरी मिर्च आप ये देख लीजिए, ये इतनी हरी मिर्चें हैं, एक बड़ी प्याज है या दो छोटी प्याज ले लीजिए। मटर जो है हमारे पास डेढ़ पाव है, ठीक है, और जो चावल हैं वो हमारे पास एक पाव है, एक कप दही है। ये एक पाव चावल का मेथड मैंने आपको बताया, वन टेबल स्पून सौंफ, वन टेबल स्पून साबुत धनिया, और एक पाव क्योंकि चावल हैं और डेढ़ पाव मटर हैं तो ये तीन पाव के करीब बनेगा, उस मेथड के लिए ये है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऑयल लिया हुआ है हमने, ये देखिए यहाँ पर, सही है, वन कप ऑयल लिया हुआ है। सबसे पहले हम प्याज बारीक बारीक कट करेंगे और इसमें ऑयल में सौते कर लेंगे, इसको लहसुन अदरक डालेंगे और ज़ीरा डाल देंगे ऑयल में पहले, और सौंफ और धनिए को हम बारीक जो है पीस लेंगे ग्राइंडर में, ऐसे ही सूखा, ना हम इसे रोस्ट करेंगे ना कुछ, ऐसे ही हमने इसे पीसना है। देखिए इस तरीके से यहाँ प्याज जो है जैसे ही ब्राउन होगी तो हम इसमें और चीज़ें डालेंगे। सबसे अच्छा, सबसे मेन हमें क्या करना है, पहले हम इसे ग्राइंड करेंगे। ये बिल्कुल भी रोस्ट नहीं हुआ हुआ, ऐसी सादी सौंफ और धनिया है। अच्छा जी, देखिए पिस गया है और बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इसकी माशाल्लाह। ये बग़ैर यखनी के पुलाव है, या इस तरह चिकन से भी बना सकते हैं और मटर का भी पुलाव बना सकती हैं। ये मेथड इतना बेहतरीन है ना कि अगर आप ये जिस चीज़ में भी करेंगे बग़ैर यखनी के बिल्कुल झटपट आपका पुलाव रेडी हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, हरी मिर्चें, ज़ीरा और लहसुन अदरक का पेस्ट, इसे भी हम पीस लेंगे। अच्छा जी, ये देखिए लहसुन, अदरक, ज़ीरा और हरी मिर्ची, इनको हमने पीस लिया है। ये इधर वो साबुत धनिया और सौंफ का पेस्ट आ गया है, मतलब पाउडर आ गया, पेस्ट तो नहीं खाएंगे, हर पाउडर आ गया है। और ये है मटर। अब प्याज जैसी हमारी पिंकिश होगी तो हम इसे मटर ऐड कर देंगे। अच्छा जी, इसमें मैं आपको एक और मेथड बताना चाह रही हूँ कि जैसे कि ये तो हम जो है दही के साथ बना रहे हैं और बहुत से मटरों के पुलाव आपने रेड रेड कलर के देखे होंगे, वो बड़े अच्छे लगते हैं वो भी जायके में, तो मैं वो भी बहुत बनाती हूँ। तो कुछ भी आपने मेथड चेंज नहीं करना है, बस आपने क्या करना है, दही की जगह ये हरी मिर्चें, और हरी मिर्चें तो लास्ट में डालनी है मटर के पुलाव में, क्योंकि इससे जो टेस्ट बनकर आता है ना वो आप कोई भी मिर्चें ऐड करेंगे वो टेस्ट नहीं आएगा, तो इसलिए हरी मिर्चें बारीक वाली लाजमी आपने ऐड करनी है। तो आपने क्या करना है, हरी मिर्चें, ज़ीरा और इसके साथ आपने लेने हैं दो या तीन टमाटर, और उनका आपने पेस्ट बनाना है और वो ऐड करना है, दही ऐड नहीं करनी है, ठीक है। तो आपके रेड रेड कलर वाले जो मटर का पुलाव होता है ना वो बनेगा उससे। इसी तरीके से आप आलू की ताहरी भी इसी सेम मेथड से बना सकते हैं।
अच्छा जी, ये देखिए हमने इसे जैसे प्याज देखें, आपको कलर नज़र आ रहा होगा प्याज का। जैसे प्याज गोल्डन हुई है, हमने इसमें फ़ौरन से मटर ऐड कर दिया। अच्छा बाज़ लोग इस वक्त में मटर कम पकाते हैं, जिसकी वजह से क्या है, मटर सॉफ्ट नहीं होती है। वो ये डरते हैं कि मटर उछलेगी, फटेगी, लेकिन आपने इस वक्त चम्मच चलाते रहे, लेकिन मटर को आपने अच्छे पकाना है। मटर अच्छी पकेगी, कलर भी अच्छा रहेगा इसका, ये अंदर से सॉफ्ट भी हो जाएगी, बिल्कुल हार्ड नहीं रहेगी, ठीक है? तो इस वक्त में आपने मटर खाली ऑयल में, प्याज में इस तरह लाजमी से पकाना है। ये करके आप देखिए आपकी मटर कितनी सॉफ्ट होगी बिल्कुल, क्योंकि मैंने काफ़ी लेडीज़ ने मुझे कहा कि उनकी मटर जो है सॉफ्ट नहीं रहती है, हार्ड हो जाती है, तो इसलिए टिप मैं आप लोगों को दे रही हूँ। देखें इस वक्त में जब तक आपको लगता नहीं कि मटर पूरी अच्छे से इस ऑयल में हो गई, जब तक आपने ना चम्मच रोकना है ना कुछ ऐड करना है इसमें। गरम गरम ऑयल में जैसे प्याज ब्राउन हुई थी, मैंने मटर ऐड कर दिया, ठीक है। अच्छा जी, देखिए मटर बिल्कुल हो गई है। अब मैं इसमें क्या करूँगी, दही डालने से पहले सौंफ और धनिया का पेस्ट ऐड करूँगी, ठीक है। ये लाजमी हमने पहले ऑयल में करना है ताकि, क्योंकि आपको पता है ये रोस्ट नहीं हुआ हुआ था, ताकि इसमें रोस्ट हो जाए और अच्छी वाली स्मेल दे ये। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वीडियो स्किप करके देखते हैं जल्दी जल्दी से थोड़ा बढ़ा के, लेकिन क्या उससे आपको ये मेन मेन टिप्स नहीं मिलेंगी, और ये टिप्स नहीं मिलेंगी तो आपको जाहिर सी बात है कि वो रिजल्ट नहीं आएगा जो आना चाहिए। इसलिए वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको सही से समझ में आए पूरी रेसिपी। अब देखें कि मैंने इसे कितनी देर भूना है सौंफ और धनिया डाल के, कि इसका कलर देख लें आप किस तरह हो गया। और ये खुशबू जो एक आ रही है ना, अब बिल्कुल पुलाव वाली खुशबू आ रही है। अब इसमें हम क्या करेंगे, अब हमें और नहीं पकाना, वरना अगर ये जल भी गया, कलर इसका तेज़ हो गया तो भी इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो अब हमने इसमें ये दही वाला मिक्सचर अपना ऐड कर देना है, ठीक है। अब इसमें हम इसे बस भूनेंगे और जब ये दही का पानी खुश्क हो जाएगा, अभी चाहे आप कैप लगा दें ताकि मटर अच्छे से गल जाए, चाहे आप ऐसे ही पका लें, क्योंकि मटर आपकी इस वक्त में इतनी भुन चुकी है तो अब आपको कोई ऐसे ज़रूरत नहीं है इसको बहुत ज़्यादा गलाने का। लेकिन फिर भी चाहें तो आप कैप लगा लें और फिर जब इस पाँच मिनट के लिए कैप लगाएं, फिर इसका पानी बिल्कुल दही का जो ड्राई करें। फिर चावल को हमने इसमें भिगो दिया था, आधे घंटे के लिए चावल भीगे हुए हैं, वॉश करके उन्हें भिगो दीजिए, फिर हम वो ऐड करेंगे। जी तो फ्रेंड्स ये देखिए कैप लगा के मैं पका रही थी, पानी अब इसका बिल्कुल खुश्क हो गया। ये देखिए दही का पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो गया। इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट टू टेबल स्पून। बाकी ये कि एंड में हम चख भी सकते हैं। सॉल्ट मैं हमेशा हाथ से ही डालती हूँ ताकि मुझे सही आइडिया रहे, आपके ऊपर है कि आप स्पून से डालें। ये देखिए किस तरीके इसका पानी खुश्क होना शुरू हो गया। मटर हमारी गल चुकी है अच्छे खासी, ये देखें। बस अब इसमें हम चावल ऐड करेंगे, बस और पानी इसका खुश्क हो जाए। जी तो देखिए मटर जो हो गए। अब जो हम इसमें पानी भी खुश्क हो चुका है, चावल ऐड करेंगे। टू कप के करीब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, ठीक है।
पहले मिक्स कर लें अच्छे से, फिर इसमें हम पानी ऐड करेंगे। इस वक्त में आप जो सॉल्ट ऐड किया हुआ है वो आप चेक भी कर सकते हैं कि कम या ज़्यादा तो नहीं है। पानी ऐड कर दें इसमें, एक बाउल बॉयल आ जाए इसमें तो आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। जी तो देखिए पानी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इतना पानी होना चाहिए कि चावल उसमें आराम से भीग जाए, ठीक है। हम इसे चला लेंगे, बस मिक्सिंग करेंगे और फिर कैप लगा के इसे पकाएंगे। जी तो देखिए कैप लगा के हम इसमें पका रहे हैं। जैसे ही बॉयल आ जाएगा तो आंच हल्की कर देंगे, अभी आंच तेज़ है, ठीक है। अच्छा जी, मैंने सोचा आपको मैं चावलों का कैप हटा के ना अब दिखा दूँ।